अस्सलामुअलैकुम। आज हमने रिलेशन से पढ़ना है कि रिलेशन क्या होता है। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट के बारे में बताया था, यानी हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था। तो रिलेशन हमारे पास क्या होता है? Any subset of the Cartesian product is called relation. यानी जब आप किसी भी दो सेट्स का प्रोडक्ट करते हो, यानी जब आप उसका कार्टेशियन प्रोडक्ट लेते हो, तो उस वो जो आपके पास कार्टेशियन प्रोडक्ट का सेट बनता है, अगर आप इस सेट में से कोई से भी अपनी मर्जी के ऑर्डर पेयर्स इकट्ठा कर लो और उसको सेट के फॉर्म में लिख लो, तो वो रिलेशन कहलाता है। यानी उसका जो अगर हम कोई सबसेट ले लें तो वो रिलेशन कहलाता है। इसको यहाँ से अंडरस्टैंड कर लेते हैं। One can of course talk of A cross A which we also write as A square. तो यहाँ पर वो कह रहा है कि जब हमने ए क्रॉस बी को मल्टीप्लाई किया था तो सिमिलरली हम ए क्रॉस ए भी कर सकते हैं। यानी अगर हम चाहें तो हम ए को ए से ही मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, और अगर हम इसको ऐसे मल्टीप्लाई करें तो उसकी जो नोटेशन है वो ए स्क्वायर बन जाएगी। वो सिंपल यहाँ पे नोटेशन के बारे में बता रहा है कि अगर ए क्रॉस ए भी इसको लिख सकते हैं, ए स्क्वायर भी लिखा जा सकता है। अब हो सकता है कि आपको कोई ऐसा एमसीक्यूज गिवन हो जो कि कुछ ऑर्डर पेयर की टाइप का हो और वहां पर ए स्क्वायर लिखा हो, तब आप कंफ्यूज ना होने लग जाएं और कहीं आप लोग गलती से उसके जो एलिमेंट्स हैं उसका स्क्वायर लेना स्टार्ट ना कर दें। तो याद रखिएगा ए स्क्वायर का मतलब ये होता है ए क्रॉस ए। सिमिलरली अगर ए क्यूब लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है A cross A cross A, यानी तीन बार ए आ जाएगा। सिमिलरली अगर ए फोर लिखा हुआ है तो चार बार ए आ जाएगा, अप टू सो ऑन आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं। और जनरल अगर इसको लिखना चाहें तो ऐसे लिखते हैं। ये नोटेशन तो आपने वैसे ही रियल एनालिसिस में, कैलकुलस में, टोपोलॉजी में बहुत बार देखी होगी कि ए की पावर एन को अगर लिखा जाए तो इसका मतलब ये होता है कि इसके अंदर एन एलिमेंट्स हैं। एन का मतलब फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं। तो A one A two up to so on A N, इसकी जगह पर कुछ भी हो सकता है जो भी आपको मेंबर्स गिवन है। और ए आई वो एलिमेंट्स होंगे, यानी कि ए आई वो सारे नंबर्स होंगे जो, जो कहाँ से बिलोंग करते होंगे, ए सेट से बिलोंग करते होंगे। और इसको पढ़ा जाता है एन टपल्स। अब बहुत सारे बच्चों को टपल्स के बारे में भी नहीं पता होता, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है। ये जो एन एलिमेंट्स हैं इसको एन एलिमेंट्स भी कह सकते हैं या एन टपल्स भी कहा जाता है, मतलब दोनों का सेम है। तो अब हम डेफिनेशन पे जाते हैं। Any subset of A cross B is called relation, या इसे बाइनरी रिलेशन भी कहा जाता है। रिलेशन कह लें या बाइनरी रिलेशन, बात सेम है। फ्रॉम ए टू बी, ये जो फ्रॉम ए टू बी है ये बहुत मैटर करता है, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है सारी डेफिनेशंस में। तो अब याद रखिएगा जब भी आप कोई डेफिनेशन अभी नेक्स्ट में पढ़ेंगे तो आपने ए टू बी का बहुत ध्यान रखना है।
आप इसको ए टू बी भी कह सकते हैं और आप इसको बी टू ए भी कह सकते हैं, आपकी मर्जी है दोनों में से जो भी हो, बट वैसे ये आपको गिवन होगा क्वेश्चन में। तो अब एग्जाम्पल से भी देख लेते हैं और इसके बाद हम इसका एक शॉर्ट ट्रिक का फॉर्मूला भी पढ़ेंगे, जिससे अगर हमारे पास कोई भी एक function गिवन है तो हम कैसे उसके टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस या बाइनरी रिलेशन को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उससे पहले हम एग्जाम्पल अंडरस्टैंड कर लेते हैं। उसने आर वन लिखा हुआ है और कहा है कि आर वन में उसने खुद से कोई भी अपनी मर्जी के ऑर्डर पेयर लिख लिए हैं। ये आपकी मर्जी होती है कि आप जो है वो किसको कंसीडर करते हो और किसको नहीं लेते। तो पहले आर वन लिखा हुआ है। अब ये जो आर वन लिखा हुआ है उसमें उसने वन थ्री लिया है, यानी उसने ये वन थ्री ले लिया है। फिर वन फोर लिखा हुआ है तो उसने देखिए वन फोर ले लिया है और वन फाइव ले लिया है, क्योंकि डेफिनेशन में भी यही था कि any subset of the Cartesian product. तो उसने कार्टेशियन प्रोडक्ट के कोई से भी अपनी मर्जी के ऑर्डर पर उठा लिए और ये जो सेट बना है, ये जो सबसेट बना है, इसे रिलेशन कहेंगे। तो सिमिलरली उसने are to भी उठा लिया, यानी रिलेशन में हम एक सेट भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं, हमारी मर्जी है, हम जितने मर्जी ले लें। तो ये रिलेशन कहलाता है फ्रॉम ए टू बी, तो ये ए से बी में होगा। तो थोड़ा सा जो उसने लिखा है पहले उसको डिटेल से देख लेते हैं, या मैं आपको एक पहले फॉर्मूला बता देती हूँ कि अगर आपके पास कोई भी ऐसे सेट दिया है, फॉर एग्जांपल ये ए क्रॉस बी दिया हुआ है, तो अगर आप नंबर ऑफ रिलेशंस निकालना चाह रहे हो और कहाँ से कहाँ निकालना चाह रहे हो, फ्रॉम ए टू बी, और फॉर एग्जांपल ए का जो ऑर्डर है वो मैंने क्या कंसीडर कर लिया, एन कंसीडर कर लिया, और बी का फॉर एग्जांपल मैंने एम ऑर्डर ले लिया, तो इसमें जो नंबर ऑफ रिलेशंस या बाइनरी रिलेशन का फॉर्मूला है वो क्या होता है, वो होगा टू एन क्रॉस एम। तो ये फॉर्मूला किस लिए यूज किया जाता है, टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस या बाइनरी रिलेशन कैलकुलेट करने के लिए। तो सपोज कर लेते हैं, लेट अस सपोज ए, यहाँ पे इसका मैंने अगर कार्डिनैलिटी देखी तो टू है, तो जाहिर बात है जो ए का ऑर्डर एन है तो ए का ऑर्डर मेरे पास टू है, तो मैंने यहाँ पे देखिए टू लिख दिया क्रॉस। अब मुझे बी का ऑर्डर चाहिए, बी का ऑर्डर थ्री है यहाँ पे गिवन, तो मैंने थ्री लिख दिया। तो इसको सिंप्लीफाई किया तो क्या हो जाएगा, टू की पावर सिक्स हो गया। तो इसका मतलब ये है कि मेरे पास जो टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस हैं वो कितने रिलेशन हैं, टू की पावर सिक्स रिलेशंस हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप जितने मर्जी आपको जो भी ए और बी का ऑर्डर गिवन है आप टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस निकाल सकते हो। ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है because ये अक्सर एमसीक्यूज में आ जाता है। उसने आपको कोई से भी दो सेट्स दिए होते हैं और ये पूछा होता है कि टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस जो हैं वो आपने निकालने हैं।
तो टोटल आप अगर ए से बी रिलेशंस निकालना चाहो तो टू की पावर सिक्स रिलेशंस या बाइनरी रिलेशन निकल सकते हैं। एक बात याद रखिएगा, हमने ए से बी पे टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस निकालने थे। ए का ऑर्डर पहले आएगा, ए का ऑर्डर एन है इसलिए मैंने फॉर्मूले में एन लिखा था, बी का ऑर्डर एम है इसलिए मैंने सेकंड में यहाँ पर एम लिखा था, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बी टू ए होता, number of relations from B to A, तब जाहिर बात है आपने एम पहले लिखना था और एन बाद में लिखना था, यानी अकॉर्डिंग टू, uh, सेट्स आपकी पोजीशन बदलेगी फॉर्मूले की भी। बट जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, अगर मैं टू की पावर एन क्रॉस एम करूं या एम क्रॉस एन करूं, आंसर सेम आएगा, इधर सेम आएगा, लेकिन अभी हम आगे जब वन वन और ऑन टू कैलकुलेट करेंगे तो तब चेंज आएगा आंसर। तो इस वजह से मैं आपको बता रही हूँ कि ये पोजीशन मैटर करती है ए और बी की। रिलेशन बिल्कुल सिंपल था, मैंने सिंपल फॉर्मूले से इसे कैलकुलेट कर लिया। नेक्स्ट थोड़ी सी इंग्लिश भी देख लेती हूँ कि क्या लिखा है। उसने कहा relation from A to A is called a relation in A, और अगर आपके पास ए टू ए रिलेशन हो तो उसे क्या कहा जाता है, अ, इसे भी रिलेशन कहा जाता है, लेकिन वो ए, ए की तरफ रिलेशन होता है क्योंकि सिंपल दोनों एलिमेंट सेम होते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आपके पास कोई ऐसा उसने सेट दिया हो जिसमें आप ए टू ए वैल्यू निकालना चाह रहे हो, तो आपको पता है ए का ऑर्डर एन है, तो सिंपल आप क्या कर दोगे, एन क्रॉस एन कर दोगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। ये तब है जब ए क्रॉस ए पे है और मैंने इसके टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस निकालने थे। तो बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है, कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जो भी आपको गिवन है, मेन जो ऑफिशियल फार्मूला है वो एन क्रॉस एम का है, चाहे ए क्रॉस ए हो चाहे बी क्रॉस बी हो, आपने बस इसकी यहाँ पे वैल्यू सही पुट करनी है और कुछ भी नहीं करना। नेक्स्ट है, if R is a relation from A to B and A comma B belongs to R, then we can also express this fact by writing A relates to B. अब ये वैसे एक बात बताऊं, ये जो मेन चीज है ना, ये आपने पढ़ी होगी ग्रुप थ्योरी के अंदर। ग्रुप थ्योरी का जो चैप्टर है, मेरे ख्याल से फर्स्ट चैप्टर है जिसमें रिलेशन के बारे में बताया गया है। और वो जो, अ, हम नोट्स वगैरह एमएससी या बीएस में आप लोग, आप लोगों ने जो है जो नोट्स पढ़े होंगे वो इसी बुक से लिखे गए हैं, विजय खन्ना की बुक से। तो वहाँ का मटेरियल और यहाँ का जो है वो सेम मटेरियल होता है, ठीक है। तो मेन चीज इसलिए मैंने आपको बुक करवाई है कि मेन चीज बुक ही है हमारे पास, लोग बुक्स को देख के ही नोट्स लिखते हैं, तो इस वजह से ऑफिशियल चीज हमारे पास बुक ही है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है, अब रिलेशन को लिखने का मेथड ये होता है, A relates to B, R का मतलब रिलेशन है, तो नोटेशन इसकी ये है, एंड से A is related to B, तो सिंपल मैंने उसको पढ़ लिया।
Let A with non empty set relation in R, ठीक है। अब याद रखिएगा कि अगर आपके पास ए जो है वो कोई भी नॉन एम्प्टी सेट है तो a relation R in A is called reflexive, symmetric, anti symmetric and transitive. ये प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपसे इसकी डेफिनेशन नहीं पूछी जाएगी, उसने आपको कोई एग्जांपल दे देनी है, कोई सेट दे देना है और पूछ लेना है कि बताओ ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, एंटी सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है, या कोई दो प्रॉपर्टीज का पूछ सकता है, या डी में पूछ सकता है ऑल ऑफ these, यानी क्या ये कौन सी प्रॉपर्टी ये सेटिस्फाई करता है। तो पहले हम थोड़ी सी इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, फिर एक एग्जाम्पल के ऊपर जाएंगे, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल पे। यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल भी गिवन है जिसमें उसने बताया है कि सेट रिफ्लेक्सिव जहाँ पे देखिए नहीं हो रहा, कहीं पे सिमेट्रिक है, कहीं पे नहीं है, तो इसको हम अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन चेक करेंगे। तो रिफ्लेक्सिव वैसे तो आपने पहले भी पढ़ा ही होगा कि रिफ्लेक्सिव क्या होता है। रिफ्लेक्सिव में ये होता है कि आप दो सेम ऑर्डर पेयर लेते हो, वो आर में बिलोंग करना चाहिए, for all A belongs to A. वो कहता है कि आपके पास अगर कोई भी क्वेश्चन गिवन है, कोई भी सेट गिवन है, तो ऐसा करती हूँ मैं प्रॉपर्टी साथ साथ ही एग्जाम्पल के थ्रू समझाती जाती हूँ। पहले रिफ्लेक्सिव थी तो अब एग्जाम्पल से भी देख लेते हैं क्या है। एग्जाम्पल में देखिए लिखा है A is equal to one two three, ठीक है। अब मैंने रिफ्लेक्सिव देखनी है, उसने खुद से ही आपको दी हुई है कि आप, आपको क्वेश्चन में गिवन होगी, आपने बस ये बताना है कि वो रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, एंटी सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है। तो पहले देखिए आर वन दिया हुआ है, अब आर वन आपको वहां पर गिवन होगा। अब आपने देखना है कि क्या ये रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है, ठीक है। तो रिफ्लेक्सिव के लिए आपने यहाँ पर क्या चीज चेक करनी है, रिफ्लेक्सिव में आपने ये देखना है कि टोटल सेट में तीन एलिमेंट्स हैं, वन टू थ्री, ठीक है, और आर वन में one one two two three three और वन थ्री ये भी दिया हुआ है। तो डेफिनेशन में यह था कि ए कोमा ए सेम हो, मतलब दोनों एलिमेंट सेम होने चाहिए, और वो जो सेम एलिमेंट्स हैं वो किससे बिलोंग करने चाहिए, आर से बिलोंग करना चाहिए। तो देखिए वन कोमा वन, हाँ जी ये रिफ्लेक्सिव है क्योंकि उसकी डेफिनेशन में ये था ए कोमा ए है, यानी दोनों सेम होने चाहिए। तो मैंने वन कोमा वन भी मैंने देखा सेम है और ये ए में बिलोंग करता है, ठीक है। फिर टू कोमा टू ये दोनों सेम है और टू किस में बिलोंग करता है, ए में बिलोंग करता है। फिर थ्री कोमा थ्री मेरे पास सेम है और किस में बिलोंग करता है, ए में बिलोंग करता है। तो यानी ए के जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे के सारे के सब का सेम ऑर्डर पेयर मौजूद है। तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई है तब आप कहते हो कि वो रिफ्लेक्सिव है। ये एक्स्ट्रा आपकी मर्जी है, ये देखिए या ना देखें, बट रिफ्लेक्सिव के लिए जो आपको कंडीशन रिक्वायर्ड है आपने वो देखनी है। तो अब मैं बताना असल में क्या चाह रही थी, मैं आपको अहम किरदार बताना चाह रही थी इस लाइन का, for all A belongs to A का आखिर मतलब क्या है, क्वेश्चन ये राइज है। तो अब देखें आप में से बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते कि जब वो ये पढ़ते तो उन्होंने इसको इग्नोर कर देना था कि for all A belongs to A का मतलब है कि सारे ए में बिलोंग करने चाहिए, बट इसका मतलब ये नहीं है।
वो भी जिस आप सेंस में कह रहे हैं कि ए में बिलोंग करे वो भी ठीक है, बट यहाँ पे ये डिफरेंट मीनिंग दे रहा है। वो कह रहा है कि for all A belongs to A का मतलब ये है कि ए में जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सब के लिए ऑर्डर पेयर एग्जिस्ट करना चाहिए। देखिए वन के लिए भी एग्जिस्ट किया, टू के लिए भी टू कॉमा टू का ऑर्डर पेयर एग्जिस्ट किया, तीन के लिए भी तीन कॉमा तीन का ऑर्डर पेयर एग्जिस्ट किया, तो तब ये रिफ्लेक्सिव है। तो अब रिफ्लेक्सिव कब नहीं होगा, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट वाले में देखिएगा आर टू में, इसमें देखिए वन कॉमा वन दिया हुआ है, टू कॉमा टू दिया हुआ है, तो आप तो अगर कोई भी हल्का फुल्का स्टूडेंट, कोई एवरेज स्टूडेंट अगर इसको देखे तो वो कहेगा वन कॉमा वन भी लिखा हुआ है और टू कॉमा टू भी है, दोनों सेम है, तो इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव है, बट ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। क्यों? For all A belongs to A वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई यहाँ पे। फॉर ऑल का मतलब था कि ए के हर एलिमेंट के लिए सेम ऑर्डर पेयर एग्जिस्ट करना चाहिए। देखिए वन के लिए भी कर गया, टू के लिए भी कर गया, थ्री के लिए एग्जिस्ट नहीं किया इस सेट के अंदर, तो इस वजह से ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। तो आपने भी देखा यहाँ पर मेन रोल किस चीज का है, इस लाइन का था कि फॉर ऑल ए, ए के हर एलिमेंट के लिए ऑर्डर पेयर एग्जिस्ट करना चाहिए। तो अब फॉर ऑल ए की वजह से मुझे पता चला कि ये जो सेट गिवन है ये रिफ्लेक्सिव नहीं है सेट। तो आपको I hope reflexive की अच्छे से समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट भी देख लेते हैं। उसने कहा आर थ्री में वन टू टू वन है, उसने कहा सिमेट्रिक है बट रिफ्लेक्सिव नहीं है। तो जाहिर बात है रिफ्लेक्सिव तो नहीं होगा क्योंकि दोनों ऑर्डर पेयर को सेम होना चाहिए था, बट दोनों ही डिफरेंट हैं, तो मैंने तो आंखें बंद कर कर कह दिया कि भाई ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है सिमेट्रिक की। सिमेट्रिक में ये होता है कि ए बी आर से बिलोंग करना चाहिए और बी कोमा ए भी आर से बिलोंग करना चाहिए। तो यानी ए बी लिख दूं या उसकी पोजीशन को उल्टा कर दूं, हो वो आर में बिलोंग, तो वो सिमेट्रिक कहलाता है। तो देखिए वन कोमा टू इसकी पोजीशन उलट करूं तो टू कोमा ए होता है, तो दोनों ऑर्डर पेयर एग्जिस्ट कर रहे हैं सेट के अंदर, तो इसका मतलब ये सेट मेरा सिमेट्रिक है। ठीक है, ये बात याद रखनी है कि वो सिमेट्रिक है। तो सिंपल ये सिमेट्रिक है और रिफ्लेक्सिव का आपको पता चल गया कि रिफ्लेक्सिव नहीं है। ओके, अब क्वेश्चन मेरे माइंड में भी एक अराइज होता है, वो मैं अभी बाद में बताती हूँ, पहले मैं ये आर फोर बता दूँ आपको। अब आर फोर में उसने रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और अगली प्रॉपर्टीज का भी जिक्र किया है, तो सिमेट्रिक आपको समझ आ गया। एंटी सिमेट्रिक में क्या होता है, ए बी आर से बिलोंग करता है, बी ए बी आर से बिलोंग करता है, बट एक्स्ट्रा कंडीशन ये है कि ए बी के बराबर होता है। ये कंडीशन सिमेट्रिक में नहीं है, बट ये एंटी सिमेट्रिक में है। ठीक है, तो एंटी सिमेट्रिक में ए हमेशा बी के इक्वल होगा। और ट्रांजिटिव में ये होता है कि अगर ए बी और बी सी आर में है तो फर्स्ट वाले का ऑर्डर पेयर लास्ट के साथ होना चाहिए, यानी ए सी के साथ हो और वो भी आर में बिलोंग करे, तो ये ट्रांजिटिव होता है।
अब इस चीज को मजीद अब एग्जाम्पल से देख लेते हैं। आर फोर में देखें, आर फोर को पहले मैं देखती हूँ कि भाई क्या ये रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है। तो भाई रिफ्लेक्सिव के लिए वन कॉमा वन तो है, बट ए में तो दो भी मौजूद है, तीन भी मौजूद है, तो दो दो और तीन तीन भी होना चाहिए था, बट वो यहाँ पर नहीं है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, neither reflexive means this is not reflexive. अब मैंने सिमेट्रिक चेक करना है, तो सिमेट्रिक के लिए मुझे पता है क्या होता है, ए बी और उसका ऑपोजिट यानी बी ए वो भी आर में होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने देखा कि वन टू तो लिखा हुआ है लेकिन टू कॉमा वन मौजूद नहीं है, इसका मतलब ये है कि ये मेरे पास सिमेट्रिक भी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट में एंटी सिमेट्रिक है। एंटी सिमेट्रिक में है कि ए बी अगर आर में है, बी ए आर में है, तो ए बी के बराबर होना चाहिए। तो यानी ए एलिमेंट किसके बराबर होना चाहिए, इस बी वाले के, यानी फर्स्ट वाले का दोनों ऑर्डर पेयर इक्वल होना चाहिए। ये चीज याद रखिएगा, ये अहम बात है। तो देखिए वन कॉमा वन लिखा है, वन कॉमा टू भी लिखा हुआ है, तो यानी ए बी और बी ए लिखा हुआ है। सिंपल मैंने देखा कि ए कॉमा बी और बी कॉमा ए जो है वो मेरे पास मौजूद है। तो सिंपल जब मैंने अपने क्वेश्चन में देखा तो मैंने देखा वन वन लिखा हुआ है और वन टू लिखा हुआ है, तो यानी ये तो वन वन है, तो इसका रिवर्स यहाँ पे होना चाहिए था, बट ऐसी कोई कंडीशन एग्जिस्ट नहीं करी, यानी वन टू है तो टू वन मौजूद होना चाहिए था, बट वो नहीं है मौजूद। तभी तो मैं बताऊंगी कि ए बी के बराबर है, बट वो यहाँ पे कंडीशन एग्जिस्ट नहीं कर रही, तो इसका मतलब ये मेरे पास एंटीसिमेट्रिक भी नहीं है। नेक्स्ट है मैंने ट्रांजिटिव देखा, उसमें ए बी है, बी सी से है, यानी देखें ये दो चीजें इक्वल है यहाँ पे आपने देखा, और तब ए सी में बिलोंग करता है। तो जब मैंने इन दोनों में देखा तो मैंने देखा सी सी मतलब सॉरी बी भी दोनों में सेम है, वन वन इधर भी सेम था, ऊपर वाले में भी देखिए सेम था, तो इसका मतलब ये ट्रांजिटिव टाइप लग रहा है मुझे। तो मैंने मुझे आइडिया हो गया कि ए बी और बी सी इसमें मौजूद है। अब मैंने देखना है कि ए सी भी इसी सेट के अंदर बिलोंग कर रहा है कि नहीं बिलोंग कर रहा। तो ए सी क्या था, फर्स्ट वाला का लास्ट वाले के साथ, तो देखिए क्या फर्स्ट वाला लास्ट वाले के साथ मैच कर रहा है, यानी वन कॉमा टू आ रहा है। तो देखिए वन कॉमा टू का ऑर्डर पेयर बन रहा है और वो वन कॉमा टू भी इस सेट के अंदर मौजूद है, क्योंकि रिलेशन में बिलोंग करना चाहिए। तो हमने यही कहा था कि ए सी रिलेशन में होना चाहिए। तो देखिए वन कॉमा टू इस सेट के अंदर मौजूद है, तो इसका मतलब ये मेरे पास ट्रांजिटिव है। तो क्वेश्चन ये राइज है कि अब आप लोगों ने ये देखना है कि जब हम, जो मैं क्वेश्चन बताना चाह रही थी सिमेट्रिक का, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन करने लग जाते हैं कि ये जो वन कॉमा वन का सेट है, अ, तो ये वन कॉमा वन है, तो वो कहते हैं कि ये जो वन कॉमा वन लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसको अगर मैं उलट करूं तो वो भी वन कॉमा वन होता है, तो क्या वो सिमेट्रिक होगा कि नहीं होगा? Because position बदलने से फर्क नहीं पड़ रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, पोजीशन दोनों की सेम रह रही है, वन कॉमा वन लिख दूं या वन कॉमा वन लिख दूं, बात तो बराबर है। तो क्या ये सिमेट्रिक है कि नहीं है? तो याद रखिएगा कि सिमेट्रिक नहीं है। क्यों? क्योंकि सिमेट्रिक में आपने याद रखना होता है कि ए बी दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं, तो डिस्टिंक्ट की कंडीशन आपने यहाँ पर देखनी थी। तो सेम सेम हमेशा रिफ्लेक्सिव में रहेगी। सिमेट्रिक, एंटी सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में आपने ये देखना है कि ए बी सी डिस्टिंक्ट होने चाहिए, ए बी तो बिल्कुल भी सेम नहीं होने चाहिए।
नेक्स्ट एग्जांपल है let A be the set of all lines in a plane, यानी आपके पास एक ऐसी कलेक्शन दी हुई है, जैसे उसने ये आर लिखा हुआ है, ये क्या है, कलेक्शन ऑफ लाइंस है, यानी कि इसमें हमारे पास इक्वेशन ऑफ लाइंस जो है वो बहुत सारी हैं। तो लेट किया आर हमारे पास किसका सबसेट होता है, ए क्रॉस ए का। तो आर मेरे पास क्या है, मैंने खुद से कंसीडर कर लिया कि ये सेट ऑफ लाइंस हैं और मुझे पता है ये सेट ऑफ लाइंस आपस में क्या होती हैं, पैरेलल हैं। तो मैंने खुद से ले लिया कि एल कोमा एम मेरे पास क्या है, सेट ऑफ का ऑर्डर पेयर है और ये किसके पैरेलल है, एल के पैरेलल है। यानी सिंपल मैंने लाइंस की भी बात करी हूँ कि लाइंस मैंने अपनी मर्जी की कलेक्शन ऑफ लाइंस ले ली है। फिर उसके बाद नेक्स्ट में फिर मैंने यहाँ पे क्या किया, कलेक्शन ऑफ लाइंस ले ली। तो मैंने अब देखना है कि ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है एंड ट्रांजिटिव भी है, ठीक है। तो रिफ्लेक्सिव में क्या है, रिफ्लेक्सिव में मेरे पास वो जो लाइंस एल मैंने लाइन ली एल एम एन, तो अगर मैं उसका ऑर्डर पेयर लूँ एल को एल को मैं एल करके, तो वापस में पैरेलल होंगी। तो सिंपल बस ये चीज़ याद रखें कि ये जो कलेक्शन ऑफ लाइंस हैं ये हमारे पास क्या है, आपस में पैरेलल हैं एक दूसरे के। तो इसको इंग्लिश में वो ऐसे भी लिख सकता है कि parallelism is an equivalence relation. तो अगर कोई relation reflexive, symmetric and transitive हो तो वो क्या कहलाता है, इक्विवेलेंस रिलेशन कहलाता है। A relation is called equivalence relation if it is reflexive, symmetric and transitive. ये भी अहम बात है, ये भी याद रखिएगा क्योंकि अक्सर एमसीक्यूज में कोई भी चीज़ आपको दी जा सकती है, कोई थ्योरम की स्टेटमेंट, कोई एग्जाम्पल, और पूछा जा सकता है कि बताओ वो इक्विवेलेंस रिलेशन है कि नहीं है। तो सारी बातें आपको जब नेम पता होंगे कि equivalence relation reflexive, symmetric and transitive होता है, तभी आप कर पाएंगे। नेक्स्ट में होता है partial order relation. Partial order relation वो होता है जो रिफ्लेक्सिव हो, एंटीसिमेट्रिक होता है और हमारे पास ट्रांजिटिव होता है। लेकिन दोनों में क्या फर्क है, इक्विवेलेंस रिलेशन हमारे पास क्या होता है, इक्विवेलेंस रिलेशन हमारे पास सिमेट्रिक ट्रांजिटिव होता है और रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव, जबकि partial order relation reflexive anti symmetric and transitive. तो ये दोनों के दरमियान में बिल्कुल थोड़ा सा डिफरेंस है, जो कि अक्सर औक़ात भूल जाता है स्टूडेंट्स को, बट आपने जो है इसको याद रखना है ज़बानी के क्या कौन कौन सा होता है। अब नेक्स्ट में भी कुछ एग्जाम्पल हैं, बट ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी देख लीजिएगा। उसने क्या सेट ऑफ इंटीजर्स ले लिए हैं और उसने क्या है कि वो पार्शियल ऑर्डर रिलेशन है, यानी लेस देन इक्वल्स अगर पार्शियल ऑर्डर रिलेशन है तो वो रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी होगा। तो सिंपल आप ये चीज़ याद रखिएगा कि अगर आपके पास पेयर में कोई सेट एस दिया हुआ है, कोमा करके अगर उसने लेस देन लिखा हुआ है, लेस देन के साथ इक्वल का साइन लाजमी आएगा, अगर इक्वल का नहीं आएगा तब ये हमारे पास जो है वो पार्शियल ऑर्डर रिलेशन नहीं होगा। तो या ग्रेटर देन इक्वल की भी बात वो कर सकता है, उसकी मर्जी है वो मतलब जिसकी भी बात करे, लेस की या ग्रेटर की, जिसकी भी कर ले।
तो अगर इक्वल का भी साइन लाजमी है तो वो पार्शियल ऑर्डर रिलेशन हमेशा होगा। ये भी आपने पहले पढ़ा होगा, ये बीएससी में कैलकुलस के अंदर इसका थोड़ा सा ना छोटा सा प्रूफ भी है। तो रिफ्लेक्सिव में ये होता है कि अगर a less than equals to a है, हाँ जी, हर नंबर अगर लेस ना हो अपने से लेकिन इक्वल तो लाजमी होता है, तो इसका मतलब वो रिफ्लेक्सिव है। और एंटीसिमेट्रिक में अगर ए लेस देन बी है, b less than equals to a है, तो जाहिर बात है ए बी के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि नीचे इक्वलिटी का साइन है। और ट्रांजिटिव में अगर a less than equals to b है, b less than equals to c है, तो जाहिर बात है फर्स्ट वाला लास्ट के बराबर होगा। तो यहाँ पे आपने देखा सबसे अहम काम किसका है, इक्वलिटी का सबसे अहम रोल है। तो अगर इक्वलिटी होगी तभी ये होगा, अदरवाइज ये नहीं होगा। और उसके बाद नेक्स्ट में उसने, अ, भी बता दिया कि चेक करो ये पार्शियल ऑर्डर रिलेशन है कि नहीं है। अब वहाँ पे आपको इस तरीके की अजीब सा नहीं आएगा चेकिंग के लिए, बट यहाँ पर मेन बात जो मैं डिस्कस करना चाह रही थी वो थोड़ा सा नंबर थ्योरी से रिलेटेड है कि नंबर थ्योरी में हमारे पास क्या होता है। नंबर थ्योरी में ये the relation equality of integers is an equivalence relation. Simple बताया कि जो रिलेशन होता है इक्वलिटी का वो इक्विवेलेंस रिलेशन है। फिर उसके बाद एग्जाम्पल का तो उसने प्रूफ करके बताया, बट सिंपल मैं जो मेन बात बताना चाह रही हूँ वो इस चीज़ की बताना चाह रही हूँ। मैं बताना चाह रही हूँ कि अगर जेड सेट ऑफ इंटीजर्स है और वो कोई भी फिक्स्ड इंटीजर है, ए बी जेड से बिलोंग करते हैं, तो A congruents to B mod n है if and only if n divides a minus b. तो ये कॉन्ग्रेंट की डेफिनेशन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी याद हो बी एस सिक्सटीन में कुछ एमसीक्यूज ऐसे भी थे जिसमें उसने टोटल नंबर ऑफ कॉन्ग्रेंट पूछे हुए थे। वैसे ये नंबर थ्योरी का एमसीक्यूज है, बट आपको ये पता होना चाहिए कि अगर A congruent to B mod n है तो आपको उसको लिखने का मेथड ये है, इसका मतलब है एन डिवाइड करता है ए माइनस बी को। तो ये चीज आराम से आपसे पूछी जा सकती है। मॉड एन का मतलब है एन किसको डिवाइड करता है, ए माइनस बी को डिवाइड करता है। ये इसकी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इस चीज को अंडरस्टैंड कीजिएगा। और ये इक्विवेलेंस रिलेशन तो होता है, यहाँ पे उसने प्रूव भी करके बता दिया, बट हमारा प्रूफ से कंसर्न नहीं है। तो बस आपने याद रखना है कि congruence relation is an equivalence relation. उसके बाद नेक्स्ट में आ गया इक्विवेलेंस क्लासेस के बारे में कि इक्विवेलेंस क्लास क्या होता है। यहाँ पे प्रूव है बट प्रूफ से कंसर्न नहीं है, मेन बस डेफिनेशन पढ़ें कि क्या चीज़ होती है ये, और इसके बाद हम इसकी एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी कर लेते हैं। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल में देखिएगा तो पहले हल्का सा डेफिनेशन देख लेंगे, तभी ज़ाहिर बात है हम इसके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल कर पाएंगे, ऐसे में समझ नहीं आएगा। तो उसने क्या किया है, उसने यहाँ पे कहा है कि एक्स आपके पास एक नॉन एम्प्टी सेट है और उसने एक नोटेशन दी है, थोड़ा सा टिल्ट, यानी थोड़ा सा, अ, जिसे टिल्ट भी कहते हैं स्टैट वगैरह में। तो उसने एक साइन दिया, be an equivalence relation on X for any a belongs to X, we defines equivalence class of A by class of A, यानी इक्विवेलेंस क्लास ऑफ ए, यानी अगर हम ए की क्लास निकालना चाह रहे हैं तो वो बराबर किसके होता है, एक्स बिलोंग्स टू एक्स, और एक्स रिलेट्स टू ए होता है। तो जाहिर बात है मैं किसकी इक्विवेलेंस क्लास निकाल रही हूँ, मैं इक्विवेलेंस क्लास ए की निकाल रही हूँ। तो जो आपके पास यूनिवर्सल सेट एक्स है उसके जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे के सारे अगर ए से रिलेट करेंगे तो इस तरीके, इस प्रोसीजर के दौरान जो भी आपके पास सेट में एलिमेंट्स आएंगे वो आपके पास क्या कहलाते हैं, वो आपके पास इक्विवेलेंस क्लास कहलाते हैं। अभी हम इसको मज़ीद अंडरस्टैंड करते हैं कि इसको जो है वो कोई भी प्रैक्टिकल एग्जांपल लेके कैसे सॉल्व किया जाता है। इसके लिए मैंने लेट कर लिया, खुद से अपनी मर्जी से मैंने एक सेट ले लिया और उस सेट में मैंने एलिमेंट्स ले लिए हैं। ऐसा आपने एक सेट ले लिया और उसमें एलिमेंट्स जो आप अपनी मर्जी के ले लें, कौन से ले लें, वन ले लें, टू ले लें और थ्री ले लिया आपने, ठीक है। ये आपके पास मेन सेट है, यूनिवर्सल सेट है, या जैसे यहाँ पे एक्स लिखा हुआ है तो आप इसको एक्स भी कह सकते हो। फिर उसके बाद आपने रिलेशन का एक सेट कंसीडर कर लिया, ठीक है। तो याद रखिएगा कि रिलेशन वाला सेट रिलेशन भी होना चाहिए, यानी वो सिंपल प्रॉपर्टी इसको भी सेटिस्फाई करे। तो इसमें मैं लेती हूँ एक तो वन कॉमा वन, दूसरा मैं टू कॉमा टू भी लूँगी, थ्री कॉमा थ्री भी मैं लूँगी, क्योंकि जब मैं ये इसको करूँगी तो ज़ाहिर बात है ये मेरे पास इक्विवेलेंस रिलेशन की कंडीशन को भी सेटिस्फाई करे। तो टू कॉमा टू भी है, थ्री कॉमा थ्री भी है, ये one two and two one भी ये इसके अंदर है, इस सेट के अंदर। ये हमारे पास जो है वो एक आर्बिट्रेरी सेट बन गया। अब मैंने यहाँ से इक्विवेलेंस क्लास निकाल ली है। तो इसकी नोटेशन क्या होती है, ऐसे क्लोज ब्रैकेट में भी लिखा जाता है या आप सी एल ऑफ वन भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो जिस तरीके से भी बस आप लिखना चाहें, आपको ये याद रखना है कि आपको ये जो इक्विवेलेंस की जो आप क्लास निकाल रहे हैं ये आपको एक्स के हर एलिमेंट के लिए चेक करनी है। हर एलिमेंट के लिए आप चेक करेंगे और जो भी आंसर होगा वो आपका डिजायर रिजल्ट है। तो वन के लिए आपने चेक करना करना है। अब देखिएगा डेफिनेशन हम कैसे अप्लाई करते हैं। एक्स यानी कि जो यूनिवर्सल सेट एक्स है उसके एलिमेंट्स ए से मैच करने चाहिए, ए पर मैप हो और यहाँ पे वो एलिमेंट्स ए हो। तो अब मैं वन के लिए निकाल रही हूँ, तो मैंने देखना है एक्स के कौन से एलिमेंट्स हैं जो किसके ऊपर मैप हो रहे हैं, वन पर मैपिंग कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे वन तो वन पे मैप कर रहा है, इसका मतलब ये है कि इसका जो मैं सेट बनाऊंगी उसमें मेरे पास क्या आएगा, वन तो लाजमी आ जाएगा, कोमा, और उसके बाद और कहाँ पर मैपिंग हो रही है, वन पे, यहाँ पे मैपिंग हो रही है। मैंने देखा टू किस पे मैप कर रहा है, वन पे मैप कर रहा है। तो इसका मतलब ये था एक्स किस किससे रिलेट कर रहा था, ए से रिलेट कर रहा था। तो इधर भी टू किससे रिलेट कर रहा है, वन से रिलेट कर रहा है। तो इसका मतलब वन और टू वो एलिमेंट्स हैं जो वन पे रिलेट कर रहे हैं, वन के ऊपर उनकी मैपिंग हो रही है। तो इसका मतलब ये जो मेरे पास वन के लिए इक्विवेलेंस क्लास निकली है वो ये निकली है। अब मैंने देखना है कहाँ पर मैपिंग हो रही है। देखें टू टू पे रिलेट कर रहा है, तो इसका मतलब एंड में देखा कि टू आ रहा है मेरे पास, और वो किसके थ्रू आ रहा था, इस टू के थ्रू आ रहा था, इसका मतलब यहाँ पे टू आ जाएगा। और आपने देखना है और कहाँ पे कौन टू के ऊपर मैपिंग कर रहा है, हाँ जी वन टू पे मैप कर रहा है, तो कौन मैप कर रहा था, वन टू पर मैप कर रहा था, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। फिर थ्री के लिए देख लिया, थ्री के कौन एलिमेंट थ्री पे मैप कर रहा है, थ्री सिर्फ थ्री पे मैप कर रहा है और कोई भी थ्री पे थ्री पर मैप नहीं कर रहा, तो इसका मतलब इसके सेट के अंदर क्या आ जाएगा, सिंपल मेरे पास तीन आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इक्विवेलेंस क्लास निकाल सकते हैं। थ्योरम की स्टेटमेंट भी देख लीजिएगा ये कि अगर ये भी एन इक्विवेलेंस रिलेशन है किसी भी सेट के ऊपर, then the following A B belongs to X, तो ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करती है कि अ-, अगर आप जो इक्विवेलेंस क्लास लेते हैं, क्लास ऑफ ए हमेशा नॉन एम्प्टी होती है, यानी कोई ना कोई एलिमेंट उसमें लाजमी बिलोंग करता है, हमेशा नॉन एम्प्टी होता है। अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट में यह है कि अगर आप क्लोजर ऑफ ए ले लें, सॉरी क्लोजर कह रही हूँ, क्लास, क्लास ऑफ बी ले लें, दोनों का इंटरसेक्शन ले, वो एम्प्टी है। असल में क्लोजर को भी इसी से डिनोट किया जाता है सी एल से टोपोलॉजी में, तो इस वजह से मेरे माइंड में वो वर्ड आ गया। तो इस वजह से अगर आप ऐसे क्लोज ब्रैकेट में डिनोट करें तो अच्छी बात है, थोड़ा सा डिफरेंट नोटेशन हो जाएगी। तो इसमें क्लास ऑफ ए का इंटरसेक्शन क्लास ऑफ ए से लें तो वो हमेशा एम्प्टी होता है, या क्लास ऑफ ए उसने क्या क्लास ऑफ बी के इक्वल भी आ सकती है। सिंपल बस एक थ्योरम की स्टेटमेंट है, वो आपने याद रखनी है। उसके बाद नेक्स्ट में देख लें कि अगर हम ए की सारी क्लासेस का यूनियन करते हैं तो हमारे पास सेट एक्स के बराबर आ जाता है। सिंपल ही थ्योरम की स्टेटमेंट है जिसको आपने प्रूफ करना है कि फर्स्ट सेकंड के इक्वल होता है, सेकंड थर्ड के, या सिंपल भी आप थर्ड को वन के बराबर के तरीके से प्रूव कर सकते हैं, आपकी मर्जी है कि जैसे भी आप इसको प्रूव करना चाहें। बट हमारा जो है वो इससे कंसर्न नहीं है, या इसके प्रूफ से मेन इसकी स्टेटमेंट थी जो कि हमने यहाँ पे देख ली। तो यहाँ पे फर्स्ट वाले तो बिल्कुल सेटिस्फाई हो रही थी कि जो हमारा सेट है वो नॉन एम्प्टी, हाँ जी वो नॉन एम्प्टी है। दूसरे में ये भी इंग्लिश पूछी जा सकती है कि two equivalence classes are either equal और have no elements in common, कि दो जो इक्विवेलेंस क्लासेस हैं वो इक्वल भी हो सकती हैं या हो सकता है कि कोई एलिमेंट्स कॉमन ना हो। तो हाँ जी देखिए ये दो इक्वल थी और इन दो में क्या हो रहा था, कोई भी एलिमेंट मेरे पास क्या हो रहा था, कॉमन नहीं आ रहा था। इसमें मुझे खुद ही आइडिया होगा कि हाँ कि मैं जब उस सेट्स के लिए चेक कर रही हूँ तो इसके अंदर कुछ कॉमन नहीं आ रहा, लेकिन उसने क्या इक्वल हो भी सकता है और हो सकता है कि दोनों में से कुछ भी आपके पास कॉमन ना आए, यानी इंटरसेक्शन इसका क्या आ जाए, एम्प्टी आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। नेक्स्ट में हम देख लेते हैं उसने क्या बात कही है। उसके बाद मैपिंग और थोड़ा सा function आ गए। वैसे बी एस सिक्सटीन में इससे रिलेटेड भी एमसीक्यूज आए थे, वो मैं बताती हूँ क्या आया था, उसकी आप टेंशन ना लें। बट ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, आपने इसको भी functions और मैपिंग ये नहीं सोचना कि हमें आता है भाई ये तो हमें आता है, वहाँ जाके कुछ भी याद नहीं आ रहा होता। तो यहाँ पे लिखा हुआ है मैपिंग और functions, ये यहाँ पे ना दोनों को सेम मेन्यू में लेता है, बट याद रखिएगा मैपिंग और function में बहुत बड़ा फर्क है, इतना ज्यादा भी नहीं है बट थोड़ा सा डिफरेंस होता है दोनों में। तो मैपिंग में ये होता है कि जब भी आप मैपिंग करते हो, फॉर एग्जांपल ये मैंने एक सेट ले लिया और एक मैंने ये सेट ले लिया, ठीक है, अ, इसके अंदर मैंने कुछ भी अपनी मर्जी के क्या किए एलिमेंट्स कंसीडर कर लिए, इधर भी कोई भी आपके पास अपनी मर्जी के एलिमेंट्स की बने। तो मैपिंग में ये होता है, सिंपल मैपिंग कहीं से कहीं पर भी जा सकती है, मुझे कोई इशू नहीं है, एलिमेंट्स जहाँ पर भी मैप कर जाएं I don't care. लेकिन function में क्या होता है, function में ये होता है कि डोमेन के एलिमेंट्स रिपीट नहीं होने चाहिए। यानी देखें ये जो डॉट है ये बी पे भी, सेकंड वाले पे भी मैप कर रहा है और थर्ड वाले पर भी मैप कर रहा है, तो ये function नहीं है क्योंकि इसमें डोमेन के एलिमेंट्स रिपीट हो रहे हैं। तो function के आप जो बुक में पढ़ते हो कि every element of A has a unique image in B, ये कह दो जो कि इधर लिखी हुई है, या आप ये भी कह सकते हो कि डोमेन के एलिमेंट्स रिपीट नहीं होने चाहिए। बोलने के लिए अगर इंटरव्यू में पूछ लें तो तब आप तो यही कहोगे कि if A B be the two non empty set and if every element of A has a unique image in B then this is called a function. लेकिन जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आते हो, यानी जब आप एग्जाम्पल सॉल्व करने बैठते हो, तब ये डेफिनेशन आपके काम नहीं आती, आपको बिल्कुल समझ नहीं आता कि डेफिनेशन का मतलब क्या है, तो आप उसको अप्लाई नहीं कर सकते एग्जाम्पल पे। तो उसके लिए जो ट्रिक है वो ये है कि function में डोमेन के एलिमेंट्स रिपीट नहीं होने चाहिए। यानी फॉर एग्जाम्पल मैं एक ऐसा सेट ले लूँ, मैंने लिख दिया वन कॉमा टू ले लिया एक ऑर्डर पेयर में, ठीक है, और नेक्स्ट में मैंने ले लिया वन कॉमा थ्री ले लिया, वन कॉमा देखिए मैंने थ्री लिख लिया। अब कोई मुझसे पूछे कि बताओ ये function है कि नहीं है, तो मैं कहूँगी नहीं ये function नहीं है। क्यों? क्योंकि डोमेन के एलिमेंट रिपीट हो रहे हैं, इधर वन है इधर भी वन आ रहा है, तो दोनों डोमेन के एलिमेंट्स रिपीट हो रहे हैं, इसका मतलब this is not a function. लेकिन अगर यहाँ पे for example two comma three होता तो तब मैं कह सकती थी ये function है क्योंकि डोमेन के एलिमेंट्स डिस्टिंक्ट है। रेंज जो मर्जी हो, रेंज रिपीट हो सकती है, रेंज यहाँ पर क्या है, ये रेंज है और ये रेंज है, तो रेंज रिपीट हो सकती है बट डोमेन रिपीट नहीं हो सकती। तो ये मेन जो है वो मेजर डिफरेंस है मैपिंग में और function में। बट function की जो ट्रिक है तैयार करने के लिए वो ये है। अब ये तो आपने सिंपल एग्जांपल दी हो तो इस तरीके से आप बता सकते हो कि वो function है कि नहीं है। बट अगर फॉर एग्जांपल आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि आपके पास एक सेट गिवन है तो बताओ इस सेट्स पे कितने function पॉसिबल्स हैं, यानी how many functions do you construct by this function. तो टोटल नंबर ऑफ functions निकालने का फॉर्मूला याद रखिएगा, वो हमारे पास क्या होता है, इसलिए यहाँ पे देखिएगा ए से बी पे mapping, mapping from A to B और mapping from B to A, ये बहुत मैटर करती है इस function में। कैसे, अगर मैपिंग आपके पास ए टू बी है और आपने टोटल नंबर ऑफ functions निकालने हैं तो बात आपने याद रखनी है हमेशा सेकंड वाले का ऑर्डर आएगा और पावर में किसका ऑर्डर आ जाएगा, फर्स्ट वाले का ऑर्डर आएगा। ये कब है, जब ए टू बी है, ठीक है। लेकिन अगर for example B to A हो तब क्या होगा, तो बी टू ए में आपने क्या करना है, बी टू ए में हमेशा सेकंड वाले का ऑर्डर लिखना है। तो बी टू ए की बात है तो लास्ट वाला बी है और बी का ऑर्डर ए टू बी है तो उसमें आप लोग क्या, सॉरी बी टू ए है तो लास्ट वाले का ऑर्डर ए ऑर्डर है, तो यानी आप लिखोगे ए का ऑर्डर और फिर लिखोगे पावर में बी का ऑर्डर। तो देखिए दोनों फॉर्मूलाज में कितना डिफरेंस है। तो ए से बी में आपने ये फॉर्मूला यूज करना है, लेकिन अगर आप बी टू ए करोगे तब आपने ये वाला फॉर्मूला याद रखना है। तो यानी याद रखिएगा जो सेकंड वाली टर्म होती है उसको हमेशा फर्स्ट में उसका ऑर्डर लिखा जाता है, ये चीज को बस याद रख लें, बाकी आप फॉर्मूला शॉर्ट ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ functions निकालने का ये फॉर्मूला है। फॉर एग्जांपल मुझे ए ऑर्डर जो है वो टू गिवन है, बी थ्री है, तो मैं सिंपल थ्री की पावर में टू कर दूंगी, तो तीन तीन नौ, तो इसमें टोटल नंबर ऑफ कितने functions बनेंगे, नौ बनेंगे। तो इसमें देखूं एक ऑर्डर क्या था, टू था, तो टू की पावर में थ्री आ जाएगा, दो दो चार चार दो आठ। तो देखिए कैसे चेंज हो गया, कितना फर्क पड़ गया पोजीशन बदलने से। तो बस ये चीज मैटर करती है, इसको याद रखिए। नेक्स्ट में है one one function and onto functions के बारे में। तो पहले वन वन का देख लेते हैं। वन वन का सेकंड नेम है इंजेक्टिव function. ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वन वन को इंजेक्टिव function कहा जाता है और ऑन टू को सर्जेक्टिव function कहा जाता है। अगर अब इस वर्ड से जिस बंदे ने अभी बी एस सिक्सटीन दिया उसको याद होगा पीपीएससी का जो भी हुआ था, उसमें एमसीक्यूज आया हुआ था कि surjective function में अब हमने ये बताना है कि क्या उसमें सर्जेक्टिव function में जो हमारे पास रेंज होती है वो कोडोमेन के इक्वल होती है। दूसरे में नहीं था, दूसरे में ऑप्शन में था not equals, तीसरे में था सबसेट, चौथे में था सुपरसेट। ये ऑप्शन थे वहां पे। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए था कि सर्जेक्टिव function कहते किसे हैं। दूसरी बात आपको ये पता होना चाहिए था कि अगर आपको पता चल गया सर्जेक्टिव किसे कहते हैं तो तब आपने उसकी डेफिनेशन अप्लाई करनी थी कि वहां पर क्या होता है। तो ये एक एमसीक्यूज वहां पर आया हुआ था। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि पहले एक तो नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वन वन function को कहा जाता है इंजेक्टिव function. इंजेक्ट जैसे कहते हैं ना, इंजेक्ट करना, इंजेक्शन देना, तो उस तरीके से याद रखिए one one is called injection यानी इंजेक्टिव, और जो ऑन टू है उसे सर्जेक्टिव कहा जाता है। तो अगर आप एक भी याद रख लो तो दूसरे का आप अंदाजा लगा सकते हो कि दूसरा ये होगा। तो इस तरीके से आपको याद रखने की ट्रिक बता रही हूँ कैसे आप कर सकते हो।
अब क्वेश्चन अराइज है कि एक आपसे ये भी पूछा जा सकता है, अगर आपके पास कोई function गिवन है तो ये बताओ आपके पास total number of one one functions कितने एग्जिस्ट करेंगे। जैसे अभी हमने function के बारे में बताया कि टोटल जैसे ऊपर वाले में था एट function एग्जिस्ट करे थे, नाइन करे थे, तो total number of one one कितने function एग्जिस्ट करेंगे। यानी आपको ए का ऑर्डर भी गिवन है, बी का ऑर्डर भी गिवन है, तो अब आपने ये बताना है कि इसमें total number of injective functions या वन वन function कितने एग्जिस्ट करेंगे। तो इसके लिए जो आपने फॉर्मूला जबानी याद रखना है वो परम्यूटेशन का याद रखना है। तो फॉर्मूला इसके लिए क्या है, तो इधर भी A to B mapping important है और बी टू ए मैपिंग अहम किरदार अदा करती है। अगर ए टू बी है तो मैंने आपको जैसे बताया था पहले आपने क्या करना है, सेकंड वाले का ऑर्डर यूज करना है। तो सेकंड वाले का ऑर्डर मेरे पास क्या है, बी ऑर्डर, फिर यहाँ पे लिखना है परम्यूटेशन, नीचे लिखना है ए का ऑर्डर यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज आप याद रखिएगा, बी का ऑर्डर आ जाएगा और ए का ऑर्डर आ जाएगा। तो ये किसका फॉर्मूला है, वन वन यानी इंजेक्शन के लिए आपने ये फॉर्मूला याद रखना है। और अगर बी टू ए है तो जाहिर बात है लास्ट में ए है तो ऊपर इधर ए आ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा, फिर बी आ जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। इस फार्मूले को कहीं पे साइड पे बुक आपने जाहिर बात है हार्ड में ली होगी, और याद रखिएगा कि इस बुक को हार्ड में ही ले ले तो अच्छी बात है, क्योंकि अभी हमने बहुत सारा यहाँ से पढ़ना है और सॉफ्ट में पढ़ना बहुत मुश्किल होता है, तो इसको आप हार्ड में मंगवा लें और साइड पे जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो लिखते जाएं। तो आपने यहाँ पे इसका जो है वो सिंपल फॉर्मूला याद कर लिया। ये किसके लिए था, वन वन के लिए था। अब हम ऑन टू के लिए भी देख लेते हैं। ऑन टू को सर्जेक्टिव कहा जाता है और डेफिनेशन इसकी क्या है कि range of F equals to B, यानी रेंज किसके बराबर होती है, कोडोमेन के इक्वल होती है, ठीक है। और वन वन में सिंपल क्या होता है, वन वन में यूनिक ही मैपिंग होती है, बिल्कुल यूनिक मैपिंग होती है, कोई भी चीज किसी का सबसेट होती है, सिंपल यूनिक मैपिंग आ रही होती है, ठीक है। और ऑन टू में क्या होती है, रेंज कोडोमेन के बराबर आ जाती है। उसमें भी ये ऑप्शन सही था, पीपीएससी जो हुआ था। अब फॉर्मूला याद रखना है ऑन टू या सब्जेक्टिव का। वैसे ना ये फॉर्मूला यूज होता है कम्बिनेटोरिक्स के अंदर। कम्बिनेटोरिक्स जो है वो नंबर थ्योरी की मॉडिफाइड बुक है, तो जिस पर जो बच्चा प्योर का होगा उसको पता होगा कम्बिनेटोरिक्स क्या होता है। तो कम्बिनेटोरिक्स के अंदर वन वन ऑन टू के फॉर्मूलाज हैं जबानी शॉर्ट ट्रिक के साथ, और प्रॉब्लम्स भी हैं कि इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। तो मैं इसका फॉर्मूला थोड़ा सा राइट करने लगी हूँ। मैं फॉर एग्जांपल लेट करती हूँ कि अगर मेरे पास मैपिंग कहाँ से है, ए से बी की तरफ मैपिंग है, और ए का ऑर्डर जो है वो मैं क्या ले लूँ, एम ले लूँ, और बी का ऑर्डर अगर मैं एन कंसीडर कर लूँ, तो फॉर्मूला क्या बनेगा ऑन टू functions निकालने के लिए। तो फॉर्मूला बनता है summation k is equal to zero to n minus one whole की power k n over n minus k। ये मैं इसको कॉम्बिनेशन की फॉर्म में लिख रही हूँ, ठीक है, ये बटे में नहीं लिखा हुआ, ये कॉम्बिनेशन लिखा हुआ है, ये लिख दिया। फिर n minus के whole की पावर में एम। और इसमें याद रखिएगा हमेशा m greater than equals to n होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि एम हमेशा greater than equals to n होता है, इसको इग्नोर नहीं करना आपने बिल्कुल भी। फॉर्मूला आप समझे जरा सा, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला है बट ये आपने याद रखना है। ये कॉम्बिनेटोरिक्स में है Stirling number, Stirling number of first kind and Stirling number of, uh, second and third kind, उसका भी ये फॉर्मूला है। बट अभी क्योंकि हम इत-, इतनी ज़्यादा मॉडिफिकेशन में नहीं जा रहे और ना ही कभी स्टिर्लिंग नंबर का कहीं जिक्र हुआ है आज तक, अ, किसी भी पीपीएससी के अंदर। तो सिंपल फॉर्मूला, अ, one one surjective का क्या है, summation k is equal to zero to n minus one whole की power k, n over n minus k, n minus k whole की पावर एन। देखिएगा हर जगह पर एन ही यूज हुआ है और एम बस पावर में यूज होता है। एक बार एम यूज किया गया फॉर्मूले में, बाकी हर जगह पर एन यूज होता है। आपने ये फॉर्मूला जबानी याद रखना है, ठीक है। और ए के ऑर्डर को याद रखिएगा एम ही मानिएगा और बी के ऑर्डर को एन मानिएगा, पोजीशन बदल, बदलनी नहीं है, ये चीज याद रखिएगा। अब उसके बाद सिंपल बात, अहम बात यह है कि m greater than equals to n है, ये इग्नोर वाली बात नहीं है बिल्कुल भी। अ, इसमें छोटी छोटी चीज मैटर करती है। अब देखे, खुद सोचे, अगर m greater than equals to n हो या इक्वल भी हो सकता है, ग्रेटर भी हो सकता है। अब अगर लेस हो तो क्या होगा, तो अगर लेस होगा तो ऐसे टाइम पे आपका जो आंसर है वो क्या आ जाएगा, जीरो आएगा। लेस पे याद रखना, यानी एम लेस देन अगर एन है तब आपके पास क्या बन जाएगा, आंसर हमेशा जीरो होगा। ओके, अब होता है ऐसा क्यों है, जीरो कैसे आता है? असल में ना आप लोग क्या करते हो, आप यहाँ पे ये है कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला, ठीक है। तो जब आप इसका कॉम्बिनेशन लेते हो तो कॉम्बिनेशन में जब हम इसको बटे में लिखते हैं तो वन ओवर इन्फिनिटी आ जाता है यहाँ पे, और वन बाई इन्फिनिटी जीरो हो जाता है, तो पूरी वैल्यू जीरो हो जाती है यहाँ पे। तो जब आप इसकी कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ले लीजिएगा, एग्जाम्पल लेके सॉल्व कर दीजिएगा। यहाँ पे थोड़ा सा मुझे राइट करना मुश्किल है, अदरवाइज बिल्कुल ईजी है, मुश्किल नहीं है। सिंपल बस आपने बस वैल्यूज पुट करके इसको लिख के सॉल्व करना है, और इसमें कुछ भी नहीं, तो कोई भी टफ काम नहीं है। नेक्स्ट में उसने कुछ एग्जाम्पल्स लेकर बता दिया वन वन और ऑन टू के बारे में। ये बिल्कुल सिंपल है, इसमें वो ऐसे आपको function नहीं देगा, वो अगर उसने दे दिया तो वो आपसे total number of one one onto functions ऐसे ही पूछ सकता है, डेफिनेशन पूछ सकता है, ऐसे functions वगैरह देने का वो उसके पास ना टाइम नहीं होगा। अब नेक्स्ट एक डेफिनेशन, आ, सिंपल से बात उसने बताई है इक्वलिटी ऑफ मैपिंग्स की, कि अगर आपके पास दो मैप्स है एफ और जी और वो इक्वल है तो इसका मतलब यह है कि एफ ऑफ एक्स किसके बराबर है, जी ऑफ एक्स के बराबर है। सिंपल बात बताई। अब एक अहम बात आ रही है यहाँ पे जो कि है रिस्ट्रिक्शन की डेफिनेशन। What is restriction? अब यही कॉम्बिनेटोरिक्स का टॉपिक ये भी इसमें ही आता है, रिस्ट्रिक्शन एंड एक्सटेंशन, ये दो एक अहम बातें हैं जो कि स्टूडेंट्स इग्नोर करते हैं, बट ये इंपॉर्टेंट बात है और आपको इसका पता होना चाहिए कि what is restriction and what is extension.
तो मैं डायरेक्ट डेफिनेशन जाने से पहले, क्योंकि ये कॉम्प्लिकेटेड लिखी हुई है, मैं आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देके डायरेक्ट समझा देती हूँ कि क्या होता है ये। फॉर एग्जांपल ए सेट में मैंने एक से लेकर कहाँ तक एलिमेंट्स ले लिए हैं, पाँच तक एलिमेंट्स ले लिए हैं, ठीक है। अब मैं एक function डिफाइन करती हूँ, एफ function. मैंने कहा ये function कहाँ से कहाँ पे जा रहा है, ये function कहाँ पे जा रहा है, ए से मैं इसको लेती हूँ और इसको मैं मैपिंग करवा लेती हूँ अपनी मर्जी से, आर पे मैपिंग मैंने करवा ली है। एंड मैंने क्या ले लिया, एक function जी ले लिया, और ये जो function मैंने जी लिया इस पर मैंने मैपिंग क्यू से स्टार्ट करवाई और कहाँ पे जाके एंड हुई, आर पे एंड करवा दी। अब मैंने बताना है कि यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन क्या है और एक्सटेंशन क्या है। देखिए रिस्ट्रिक्शन का मतलब होता है अ, किसी चीज पे को रिस्ट्रिक्ट कर देना, मतलब उस पर सख्ती लगा देना। तो फॉर एग्जाम्पल मुझे देख के यहीं से पता चल रहा है जबानी कि ए किसका सबसेट है, ए हमेशा क्यू का सबसेट है। मुझे पता है ए में सिर्फ पाँच एलिमेंट्स हैं और वो क्यू का सबसेट है। तो याद आपने बात ये रखनी है हमेशा रिस्ट्रिक्शन में, इधर आपने कहना है कि जो हमारे पास एफ है वो क्या है, एफ इज रिस्ट्रिक्शन ऑफ, ये मैं रिस्ट्रिक्शन लिख रही हूँ, F is restriction of G. अब एफ रिस्ट्रिक्शन है कैसे, क्योंकि याद रखना है कि रिस्ट्रिक्शन का मतलब होता है किसी चीज को पाबंद कर देना। तो ए की वैल्यू फिक्स हो गई है क्योंकि ए सबसेट है क्यू का, ए छोटा है तो ए तो क्यू के अंदर हमेशा मौजूद रहेगा, तो यानी ए फिक्स हो गया है। तो इसका मतलब जो हमारे पास ये ए क्योंकि एफ से बिलोंग कर रहा है, क्योंकि ए की मैपिंग एफ पे थी, तो F is the restriction of G from Q to A. ये तरीका तरतीब है याद रखने की रिस्ट्रिक्शन को। ये रिस्ट्रिक्शन है और इसका जो बिल्कुल उल्ट होता है वो एक्सटेंशन कहलाता है। तो एक्सटेंशन में क्या होगा, G is the extension of F, यानी बिल्कुल रिस्ट्रिक्शन की डेफिनेशन का उलट जो है वो एक्सटेंशन कहलाता है। तो यहाँ पे भी ये लिखा है कि let F function A to be a mapping and suppose C to be the two subsets of A B. मैंने वो सबसेट्स ए और क्यू ले लिए थे। उसने कहा पहला function डी से बिलोंग करे और ये एलिमेंट्स की बात बता दी, और F of X G of X के बराबर होना चाहिए, यानी एफ ऑफ ए किसके बराबर है, आर के बराबर है, और जी ऑफ क्यू किसके बराबर है, आर के बराबर है, यानी दोनों की रेंज यहाँ इसका मतलब बराबर होनी चाहिए। तो तब हमने कहना है कि in that is in in that case G is called the restriction of F. वो यही बता रहा है कि function की रिस्ट्रिक्शंस बता रहा है। तो इस तरीके से हम रिस्ट्रिक्शन कह सकते हैं, ये हमारी मर्जी है। इस एग्जाम्पल में उसने कहा कि G is the restriction of F, तो जी किसकी रिस्ट्रिक्शन है, एफ की रिस्ट्रिक्शन है। तो इसका मतलब सिंपल वो यही कहना चाह रहा है कि जो जी है और एफ है उसका मतलब सी जो है वो किसका सबसेट है, डी का सबसेट है। तो सी छोटा था, जाहिर बात है, क्योंकि देखिए मैपिंग हो रही है यहाँ पे, तो मैपिंग में सारी बात है सी उसमें मैप का, इसका मतलब सी छोटा डी बड़ा है, तो छोटे वाले पे रिस्ट्रिक्शन लग गई है, तो इसलिए जी पे क्या लगी है, रिस्ट्रिक्शन लग गई है। तो G is a restriction of F.
ये एक ना सीक्वेंस से याद रखने वाली बात है, थोड़ा सा रटा भी लग सकता है, बट ये एक मैंने जो आपको भी एग्जाम्पल से बताया वो असल में एक शॉर्ट ट्रिक थी डेफिनेशन समझने की। हालांकि डेफिनेशन में उसने ऐसी कोई बात नहीं की, बट मैंने आपको वो तरीका बताया कि आपने याद कैसे रखना है डेफिनेशन को। तो इस तरीके से आपने इसको सिंपलीफाई शॉर्टकट मेथड से याद रखना है। उसके बाद कंपोजिशन है, मैपिंग, मुझे पता है कि कंपोजिशन ऑफ टू function जो है वो हमेशा function कहलाता है, इसलिए अगर मैं दो मैपिंग या कंपोजिशन करूंगी तो वो मेरे पास भी एक मैपिंग होगी। फिर उसने नोटेशन बता दिया है कि जिसको G of F, G circle F भी लिखा जाता है, ये जी ऑफ एफ मतलब दोनों का सेम है। इधर वो बिल्कुल बेसिक सी बातें करता है और कुछ थ्योरम्स वगैरह को प्रूव करता है जो कि इतने खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बात याद रखिएगा। यहाँ पे थोड़ी सी इनवर्स की बात भी करता है कि the above mapping G is called inverse of F and is noted by F inverse. It is easy to see that F inverse is also one one and two. तो लाजमी नहीं है कि इनवर्स function जो है, अगर आप, अ, कोई function गिवन है वो वन वन ऑन टू है और अगर आप उसका इनवर्स करो तो वो लाजमी वन वन या ऑन टू हो, ये चीज़ लाजमी नहीं, मैटर नहीं करती। फिर उसके बाद उसने एक इन्वर्टेबल की डेफिनेशन बताई है कि आ map F is invertible if and only if F is one and onto. यानी अगर कोई function बाइजेक्टिव है, मुझे पता है bijective function one one and onto होता है, तो वो function हमेशा इन्वर्टेबल होगा। नेक्स्ट में भी कुछ एग्जांपल्स दे के उसने अंडरस्टैंड किया, बट ये एग्जांपल्स इतनी करने वाली नहीं है। जो मेन मैंने आपको बात बताई है वो अहम है, वो मैटर करती है। यहाँ यहाँ पे उसने इनवर्स function की कुछ प्रॉपर्टीज बता दी हैं कि अगर ए वन सबसेट है ए टू का तो एफ ऑफ ए वन हमेशा एफ ऑफ ए टू का सबसेट होगा, और अगर यूनियन है तो जाहिर बात है यूनियन function के थ्रू सेपरेट हो जाएगा, और अगर इंटरसेक्शन है तो वो सबसेट आ जाएगा। अब ये चीज़ बहुत मैटर करती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी जो आपने बी सिक्सटीन का टेस्ट दिया उसमें सबसेट के भी थ्योरम्स आए हुए थे, उसमें टोपोलॉजी में जो हम क्लियर वगैरह निकालते हैं उसके थ्योरम्स आए हुए थे। उसमें ना एक function में ऐसे इंटरसेक्शन दिया हुआ था और कहा हुआ था ए बी सी डी में कि बताओ ये सबसेट है इसका, उसका सुपर सेट है, उसके बराबर है, ये क्या है। तो यानी ये चीज मैटर कर रही है कि, कि कौन किसका सबसेट है। तो होल का इंटरसेक्शन का जो function है वो सबसेट होता है सेपरेट सेपरेट functions के इंटरसेक्शन के, और इनवर्स में यूनियन बराबर होता है और इंटरसेक्शन में बराबर है। तो इधर आपने देखा बस सिंपल function में सबसेट की कंडीशन है, बाकी सब के अंदर इक्वलिटी की कंडीशन। तो ये आपका काम है इसको याद रखना, तो इसको याद रखिएगा सिंपल, बाकी बिल्कुल इजी है, कोई इसने ऐसे कॉम्प्लिकेटेड कोई बात नहीं की। उसके बाद आता है बाइनरी कंपोजिशन। बाइनरी कंपोजिशन तो वैसे आप पहले से करते आ रहे होंगे, बिल्कुल इजी सी बात है। ये चीज़ याद रखिएगा कि जो बाइनरी कंपोजिशन होता है वो हमेशा दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता है। कौन कौन सी? एक एसोसिएटिव और दूसरी कम्यूटेटिव। जो function ये दो ला होल्ड करे वो हमेशा बाइनरी कंपोजिशन कहलाता है। इस चीज़ का आपको नहीं पता होगा, बट अब आप याद रखिएगा कि बाइनरी कंपोजिशन प्रूव करने का भी कह दे या कुछ भी कह दे तो याद रखिएगा कि वो हमेशा कम्यूटेटिव और एसोसिएटिव होता है। तो कम्यूटेटिव में होता है A asterisk B equal B asterisk और एसोसिएटिव ये। ये तो बिल्कुल बेसिक से बच्चों वाली बात है, कम्यूटेटिव एसोसिएटिव का आपको पता है। तो अगर दो कंडीशन कोई भी function सेटिस्फाई करता है तो वो हमारे पास हमेशा बाइनरी कंपोजिशन कहलाता है। अगर एक भी रिजेक्शन पे आ जाए तो आप कहोगे कि नहीं वो आपके पास बाइनरी कंपोजिशन नहीं है। उसके बाद वैसे तो ये एक्सरसाइज है, इसमें से इतनी करने वाली चीज़ तो नहीं है, बट मेन चीज़ थ्योरी थी जो आपने करनी थी।
इसमें से मुझे कोई ऐसी चीज नजर नहीं आ रही जो करने वाली हो, बस एक एग्जांपल यहाँ पे दिया है, एग्जांपल नंबर फोर, जिस पर चेक करना है कि वो रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है कि नहीं है। बट इस एक्सरसाइज के आंसर्स वगैरह कहीं पर भी गिवन नहीं है कि इसका कोई सोल्यूशन या कोई एग्जैक्ट बात पता चल जाए, बट आप लोग प्रैक्टिस के तौर पे इसको कर सकते हैं।